हेलो गाइस तो आज हम valentine day के लिए 10 स्पेशल केक बनाएँगे। सारे केक हार्ट शेप में बनाएँगे और इन पर मैंने अलग अलग कलर की आइसिंग कर ली है और इन सबको मैं डेकोरेशन करके आपको दिखाऊँगा। ये पिंक कलर के केक पर जो मैंने आइसिंग की हुई है, ये स्ट्रॉबेरी केक है। तो सबसे पहले मैंने बाउंड्री पर एक बॉर्डर मार दिया है और नीचे ड्रॉप मार दिए हैं व्हाइट कलर के। व्हाइट कलर यूज़ कर रहा हूँ मैं इसमें। दूसरे केक पर मैंने खड़े स्टार नोजल मारा है। स्टार नोजल वही यूज़ कर रहा हूँ जो मैंने पहले केक पर मारा था और मैंने इसकी बाउंड्री क्रिएट कर दी है और मैं इसकी बाउंड्री पर एक आउटलाइन क्रिएट कर दूँगा वाइट पाइपिंग से। तो आउटलाइन को मैंने थोड़ा जिगजैग करके मारा है और अब मैं इस पर फ्लावर बनाऊँगा। एक बहुत प्यारा फ्लावर मैं आपको बनाकर दिखा रहा हूँ। मैंने वीडियो की स्पीड बहुत हल्की रखी है, आपको आराम से समझ में आ जाएगा मैं किस तरह से बना रहा हूँ। फ्लावर तैयार कर चुका हूँ मैं और मैंने एक फ्लावर बनाकर आपको दिखा दिया था। थोड़ी ग्रीन कलर की मैंने एक पाइपिंग बना ली थी। पाइपिंग थोड़ी लिक्विड में बनाई थी। थोड़ी लिक्विड पाइपिंग जो करी थी मैंने वो इसलिए करी थी ताकि ड्रॉप अच्छे से लग जाए। तो मैंने एक राउंड ड्रॉप मारा था ग्रीन कलर का और उस पर व्हाइट पाइपिंग से बारीक बारीक ड्रॉप मार दिए हैं और उसी पाइपिंग से एक बहुत प्यारा सा लव लिख दिया है। हमारे केक पर थोड़ा स्पेस बच रहा था तो मैंने हार्ड कटर से मैंने दो निशान लगाए हैं और उस पर व्हाइट से ड्रॉप मार दिए हैं। जो ड्रॉप मारे हैं वो बहुत ही छोटे मारे हैं, बहुत ही बारीक ड्रॉप मारे हैं और इससे हमारे केक का लुक काफ़ी अच्छा हो चुका है और हमारा इसी के साथ पहला केक फाइनल हो चुका है। बाकी आप मुझे कमेंट में बताना आपको कौन सा केक ज़्यादा अच्छा लगा। तो हमने दूसरे केक को डेकोरेट करना शुरू कर दिया है। सबसे पहले मैंने वाइट कलर का एक थोड़ा बड़ा सा फ्लावर बना लिया है। फ्लावर मैंने आपको बनाकर दिखाया था, दोबारा दिखा दिया है। पाँच ड्रॉप मारे हैं, बड़ा छोटा उससे छोटा, फिर एक और छोटा फ्लावर बनाया है। और इस केक पर भी मैंने ग्रीन कलर के दो ड्रॉप मारे हैं और वाइट पाइपिंग से बारीक बारीक छोटे छोटे डॉट मार दिए हैं। और जो थोड़ी स्पेस बच रहा था उस पर वाइट बॉल्स डाल दिए हैं और हमारा दूसरा केक भी तैयार हो चुका है। तो अब हम तीसरे केक की डेकोरेशन करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए पिंक कलर की पाइपिंग बना ली थी। तो बॉर्डर पर मैंने पाइपिंग मार दिया है और स्क्रैपर से थोड़ा उसे सीधा कर लिया है और ऊपर को स्क्रैपर मार दिया है। इसमें काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है ये। आजकल ये केक बहुत चल रहा है, इसे कॉमिक्स केक बोलते हैं। तो उस तरीके का लुक दिया है मैंने इस पर। आ, उसी पाइपिंग से मैंने लव लिख दिया है। मैं जब भी कोई केक की वीडियो देखता हूँ तो इस तरह के काफ़ी सारे केक आते हैं, कॉमिक्स केक, तो वो मैं आज इसमें बनाकर दिखा रहा हूँ आपको। तो छोटे छोटे मैंने बाउंड्री पर ड्रॉप मार लिए हैं, काफ़ी छोटे छोटे ड्रॉप मारे हैं, ज़्यादा बड़े नहीं मारने हैं। वैसे तो ये केक अब भी अच्छा लग रहा है, पर मैंने एक ट्रूफल की नॉर्मल पाइपिंग बनाई थी और उससे इसको कॉमिक्स जैसा लुक दिया है। और अगर आपको किसी केक में कुछ कमी लगे तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ, मैं अपने काम पर सुधार करने की कोशिश करूँगा। तो मैंने लव पर काफ़ी छोड़ छोड़ कर आउटलाइन मार दी है और इससे काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है, केक बहुत ही प्यारा लग रहा था।
और अगर आप इस केक को राउंड या स्क्वायर में बनाओगे तो भी इस केक का लुक बहुत प्यारा आएगा। आप तो इसी के साथ हमारा तीसरा केक भी तैयार हो चुका है। तो अब हम अपना चौथा केक डेकोरेट करेंगे। सबसे पहले मैंने पिंक कलर की क्रीम से दो नीचे बाउंड्री पर बॉर्डर मार लिया है और स्क्रैपर से उसको सीधा कर देना है, कोई उसमें डिज़ाइन नहीं मारना, बिल्कुल सीधा कर देना है। स्क्रैपर यूज़ करना है और जितना हो सके उतना अच्छे से फिनिशिंग देनी है साइडों की। आ, उसके बाद नीचे चाहे तो आप बॉर्डर भी मार सकते हैं, पर मैंने बॉर्डर नहीं मारा है। मैंने इसके ऊपर एक आउटलाइन बनाई है पिंक कलर की क्रीम से ही। और अब मैं इसमें डार्क पिंक कलर की क्रीम से कुछ ड्रॉप मारूंगा और जो नोज़ल मैं यूज़ कर रहा हूँ इसमें ये उससे थोड़ा बड़ा है, रोज़ नोज़ल बोलते हैं इसको। बड़े नोज़ल मारने के बाद मैंने उनके साइडों में कुछ छोटे छोटे ड्रॉप मारे हैं, कुछ लेस बना दी है पत्तियाँ ग्रीन कलर की। और उसके बाद मैं इस पर वाइट कलर के ड्रॉप मारूंगा, बिल्कुल छोटे छोटे। इसी के साथ हमारा चौथे केक का डिज़ाइन भी कंप्लीट हो चुका है, पर ये थोड़ा सा प्लेन है तो इसके लिए मैं इसके बीच में एक फ़ोटो रखूंगा। ये ईटेबल फ़ोटो है, ये मैंने काफ़ी सारी फ़ोटो निकलवा ली थी। तो अब हम अपने पांचवें केक की डेकोरेशन करते हैं। सबसे पहले मैंने एक छोटी रेड पाइपिंग बना ली थी और क्रीम के हार्ट बना लिए थे, थ्री डी से हार्ट बनाए हैं। पूरे केक पर छोटे बड़े छोटे बड़े हार्ट बनाने हैं, हार्ट से कवर कर देना है। और साइडों में स्ट्रॉबेरी ग्लेज मैं इस पर ड्रिप कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं।
सिर्फ बाउंड्री पर ड्रिप करना है और पूरी बाउंड्री पर ड्रिप करने के बाद मैं इस पर कुछ गोल्डन बॉल यूज़ करूँगा। जितने भी मैं डिज़ाइन बना रहा हूँ सारे बहुत ही सिंपल बना रहा हूँ और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं ये बनने के बाद, काफ़ी अमेजिंग लुक आ रहा था। मैं आपको दिखाऊंगा लास्ट में। तो इसी के साथ हमारा पांचवा केक भी कंप्लीट हो चुका है। मैंने इस केक पर भी एक ईटेबल छोटी फ़ोटो यूज़ करी है। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फ़ोटो यूज़ करें, आप कुछ और भी यूज़ कर सकते हैं। आप हार्ट यूज़ कर सकते हैं, गार्निश यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी ये तीन फ़ोटो रखी थी। तो इस केक में रेड कलर की क्रीम यूज़ की है मैंने साइडों में बॉर्डर बनाने के लिए। बॉर्डर मैंने कुछ इस तरह से बनाया है। नाइफ़ ले ली है मैंने एक छोटी सी, आप स्पून भी ले सकते हैं। और उसके नीचे मैंने वाइट कलर का एक बॉर्डर मार दिया है। अब मैं केक पर कुछ रेड कलर के फ्लावर यूज़ करूँगा। फ्लावर मैंने आपको पहले बनाकर दिखा दिए थे, फ्लावर सेम है, बस मैंने इस पर रेड कलर के बनाए हैं। केक की खूबसूरती बढ़ाने के लिए मैंने स्ट्रॉबेरी ग्लेज की कुछ छोटे छोटे ड्रॉप मार दिए हैं। इसी के साथ हमारा छठा केक भी तैयार होता है। अब जो मैं दो केक बनाऊंगा ये चॉकलेट केक है, तो हाफ केक को मैंने चॉकलेट ट्रूफल से कवर कर दिया है और साइडों में ड्रिप कर दी है। चॉकलेट ट्रूफल है ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ। मेहनत तो मेरी सारी वीडियो में रहती है, पर अभी तक की मेरी सबसे ज़्यादा मेहनत वाली वीडियो है ये। इसे शूट करने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लगा है और वॉइस कवर करने में तो उससे भी ज़्यादा टाइम लगा है। तो लाइक कमेंट तो इस वीडियो को करना ही है और प्लस अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। और अगर इस वीडियो पर ज़्यादा लाइक कमेंट और व्यूज़ नहीं आए तो फिर मैं नॉर्मली वीडियो बनाया करूँगा जैसे मैं बनाता हूँ। तो गाइस बस ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है वीडियो को। तो मैंने दोनों केक पर बॉर्डर क्रिएट कर दिया है।
बाउंड्री पर बॉर्डर बनाया है मैंने। आप कोई भी नोज़ल यूज़ कर सकते हैं। तो बॉर्डर मारने के बाद मैं उस केक पर कुछ छोटे छोटे फ्लावर बनाऊंगा। चॉकलेट क्रीम से ही मैं इसमें फ्लावर बनाऊंगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ छोटे छोटे फ्लावर बनाने हैं। मैं आपको बनाकर दिखा रहा हूँ, आप देख लीजिए। इस तरह के फ्लावर बनाने हैं और इसको सेट कर देना है। तीनों फ्लावर को सेट करने के बाद मैं ग्रीन कलर की कुछ पत्तियां मार दूंगा और जो एक साइड हमारी बिल्कुल प्लेन है वहां पर मैं ब्लैक और वाइट चोको चिप्स से पूरे एरिया को कवर कर दूंगा। एरिया को कवर करने के बाद हमारा सातवां केक भी तैयार है। अब हम अपने आठवें केक को डेकोरेट करेंगे। काफ़ी हद तक तो हमारे ये केक तैयार है। मैंने इसके बीच में फ्लैग जो है चॉकलेट की डार्क कंपाउंड की वो ग्रेट करके फ्लैग निकलवा के वो डाल दिया है। इसके बीच में पूरा को कवर कर दिया है। कुछ हार्ड ब्राउन कलर के छोटे बड़े छोटे बड़े हार्ड से उस पर सेट कर दिए हैं और इसी के साथ हमारा आठवां केक भी तैयार है। अब जल्दी से हम नवे केक का डिज़ाइन बनाते हैं। तो मैंने लाइट येलो की पाइपिंग बनाकर इसकी बाउंड्री पर जिगजैग जिगजैग से पाइपिंग मार लिया है। पाइपिंग को थोड़ा लिक्विड रखा था, लिक्विड क्रीम मिलाकर अच्छे से जिगजैग मारने के बाद इसी क्रीम की एक नोज़ल में पाइपिंग बनाकर मैं इसके हार्ट के ऊपर एक बाउंड्री क्रिएट करूँगा। बस इस बात का ध्यान रखना है जिगजैग नीचे तक बेस तक नहीं पहुँचनी चाहिए, ऊपर ऊपर ही मारनी है केक के। और अब मैं हार्ट की इसी कलर की क्रीम से बाउंड्री बना रहा हूँ नोज़ल में डाल के। और ऊपर तो मैंने नोज़ल मार लिया है, नीचे भी मैंने एक बॉर्डर मार दिया है। कुछ मैं डार्क कंपाउंड चॉकलेट की गार्निश के कुछ हार्ट लगा रहा हूँ। ये ये चॉकलेट के हार्ट है। तो इसी के साथ हमारा नवा केक भी तैयार है। अब हम दसवें केक को, अपने लास्ट केक को डेकोरेट करना शुरू करेंगे। तो मैंने केक के ऊपर बाउंड्री पर आ, कुछ ड्रॉप मारे हैं, छोटे छोटे ड्रॉप मारे हैं और नीचे एक बॉर्डर क्रिएट कर दिया है। और इसमें मैंने ग्रीन कलर की पत्तियां मार दी हैं, कुछ फ्लावर जैसा लुक आना चाहिए। और पत्तियां मारने के बाद मैं कुछ वाइट बॉल यूज़ करूंगा, वाइट बॉल से कवर कर दूंगा। कुछ आर्टिफिशियल मैं इस पर बटरफ्लाई भी लगानी है मुझे इस पर। और अब मैं आपको केक के फाइनल लुक दिखाता हूँ। हमारे ये केक भी क्योंकि तैयार हो चुका है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, कमेंट करना और बताना कौन सा केक आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और सारे केक बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। और वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच. जल्द ही अगली वीडियो में मिलेंगे।